नमस्कार दोस्तों, डेट तो देखो आज की 23 अप्रैल 2024 है। स्वागत है आपका एटोवेल डिस्कशन में। डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले ये कोट देख लीजिए, if you want to test a man character give him the power. इतिहास में देखो आपको ना दो तरह के एग्जाम्पल्स मिलेंगे। एक तरफ महात्मा गांधी और नेल्सन मंडेला जैसे हिस्टोरिकल फिगर्स जिनके पास में ना बहुत पावर थी, जिनके एक इशारे पे लाखों करोड़ों लोग आंदोलन करने के लिए तैयार हो जाते थे, अपनी जान देने के लिए तैयार हो जाते थे। बट देखो इन लोगों ने ना अपनी पावर्स का बहुत सही तरीके से इस्तेमाल किया, ये अपने प्रिंसिपल्स के प्रति ना कमिटेड रहे। दूसरी तरफ देखो हिटलर और स्टालिन जैसे लीडर्स हैं जिन्होंने ना पावर का दुरुपयोग किया और लोगों को बहुत दुख दिया। समझे? मतलब पावर जो है वो देखो एक दो धारी तलवार है, अच्छी चीजों के लिए पावर का इस्तेमाल हो सकता है और दूसरी तरफ तबाही का रास्ता भी बन सकती है पावर। देखो जैसे सिविल सर्विसेज के एस्पायरेंट्स हैं, एग्जाम क्रैक करने से पहले एथिक्स में बढ़िया बढ़िया एग्जाम्पल देते हैं कि मार्जिनलाइज सेक्शंस के लोगों का भला करना है और वो लोग जो पिछड़ गए हैं, जिनकी आवाज़ कोई नहीं सुनता, उनकी हेल्प करेंगे। लेकिन एक कड़वी सच्चाई देखो ये है, सिलेक्ट होने के बाद ना ज़्यादातर जो सिविल सर्वेंट्स हैं ना वो उन बातों को भूल जाते हैं जो उन्होंने लिखी थी एस्पायरेंट फेज के दौरान अपनी आंसर राइटिंग में। ज़्यादातर सिविल सर्वेंट्स उन बातों को भूल जाते हैं क्योंकि उस समय उनको पावर मिल जाती है और पावर जो है ना वो करेक्टर को रिवील करती है। समझ गए? आज देखो तीन इश्यूज डिस्कस करेंगे। आज ना पॉलिटी वाले आर्टिकल ज्यादा हैं और बहुत बढ़िया बढ़िया आर्टिकल्स हैं। पहला आर्टिकल ना ये वाला है हिंदू का, political space for disability rights. संविधान के काफी सारे एंगल इसमें इन्वॉल्व हैं। और तीसरा जो आर्टिकल है इंडियन एक्सप्रेस का, कर्नाटक हाईकोर्ट ने हुक्का बार्स के बैन को अपहोल्ड किया है, उसमें तो बहुत ही ज्यादा पॉलिटिकल डायमेंशंस हैं। आर्टिकल 47, आर्टिकल 19 1G, article 21, सबको इंटरलिंक करके दिखाया गया है। काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। और दूसरा जो आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे आज वो देखो पेटेंट राइट्स से संबंधित है। सरकार ने जो Patent Rules में बदलाव किया है उससे सिस्टम खराब होगा, दवाइयां महंगी होंगी, कैसे, पूरा बैकग्राउंड के साथ जानेंगे। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आज के डिस्कशन में first important article political space for disability rights से संबंधित है। आप देखो सिलेबस में GS Paper सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? देखो कुछ पॉलिटिकल पार्टीज जैसे कांग्रेस और सीपीआईएम ने ना अपने इलेक्शन मैनिफेस्टो में एक प्रॉमिस किया है। वो ये चाहते हैं कि अगर हम इलेक्शन जीत गए तो संविधान के आर्टिकल 15 और आर्टिकल 16 में डिसेबिलिटी को इंक्लूड किया जाएगा। आइए डिटेल से समझते हैं। आर्टिकल 15 संविधान का क्या है? आर्टिकल 15 कहता है किसी पर्सन के साथ डिस्क्रिमिनेशन यानी भेदभाव नहीं किया जा सकता जैसे देखो, रिलीजन के नाम पे, रेस के आधार पे, कास्ट के आधार पे, सेक्स के आधार पर, प्लेस ऑफ बर्थ के आधार पर, इनमें से किसी भी ग्राउंड पर किसी दूसरे पर्सन के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जा सकता। ये साफ-साफ बोलता है आर्टिकल 15। और आर्टिकल 16 जो है वो एम्प्लॉयमेंट में इक्वलिटी ऑफ अपॉर्चुनिटीज की बात करता है। अब आप इशू को ध्यान से सुनिएगा। देखो, जो Disability Rights वाले ग्रुप्स हैं ना, जो डिसेबल्स को इंपावर करने की बात करते हैं, उनका ये कहना है डिसेबिलिटी के आधार पे ना बहुत सारा डिस्क्रिमिनेशन होता है। जैसे देखो, स्कूल में कई बार एडमिशन नहीं मिलता डिसेबल्स को, और एडमिशन मिल भी जाता है तो डिसेबल फ्रेंडली इंफ्रास्ट्रक्चर स्कूल में नहीं होता, ब्रेल वाली बुक्स नहीं होती, फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर डिसेबल्स के लिए नहीं होता। और यही हाल आपको हेल्थ केयर सेंटर्स में देखने को मिलेगा। इवन जॉब्स में डिसेबल्स को कई बार जॉब नहीं दी जाती, ये सोच लिया जाता है कि वो कम काम करेंगे, हमारा नुकसान हो जाएगा। एम्प्लॉयर की कई बार ऐसे सोच होती है। तो Disability Rights वाले ग्रुप जो है ना, काफी समय से ये मांग कर रहे हैं आर्टिकल 15 में जैसे ये वर्ड्स मेंशन है ना, religion, race, caste, sex, place of birth, यहां पे डिसेबिलिटी वर्ड भी मेंशन होना चाहिए साफ-साफ कि डिसेबिलिटी के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकता। समझ गए? देखो, राइटर कहते हैं पिछले दो दशकों में ना Disability Rights वाली जो ये मूवमेंट है ना, इसने काफी जोर पकड़ा है। जैसे देखो 2007 में, 2007 की ये बात है, इंडिया ने ना एक कन्वेंशन को रेटिफाई किया। इस कन्वेंशन का नाम क्या था? इस कन्वेंशन का नाम था UN convention on the rights of person with disability, UNCRPD। ये जो कन्वेंशन है UNCRPD, पूरा नाम मैं आपको फिर से बता देता हूं, UN convention on the rights of person with disabilities. इसको ना इंडिया ने रेटिफाई कर दिया। इससे ना डिसेबिलिटी को देखने का जो नजरिया है ना वो बदल गया। मेडिकल और चैरिटी मॉडल से सोशल और राइट बेस्ड मॉडल की तरफ हम आगे बढ़े। पहले तो सोचा जाता था कि अरे यार डिसेबल्स का भला करना मतलब चैरिटी करने के समान है। पहले अक्सर ये देखा जाता था, ऐसी खबरें आम थी, जैसे मशीन लगवा दी जिनको सुनता नहीं है और जो चल नहीं सकते उनको ट्राईसाइकिल बंटवा दी। ऐसी अप्रोच ज्यादा थी कि भला कर दो, दान दे दो, चैरिटी कर दो, डिसेबल्स की मदद करना। बट अब जो नैरेटिव है ना, ये डिसेबल्स का हक है, उनका राइट है कि वो भी इस समाज में डिग्निटी के साथ जी सकें। तो चैरिटी वाली भावना जो है ना अब रिलेटिवली खत्म हुई है। इंडिया ने जब देखो इस कन्वेंशन को रेटिफाई किया 2007 वाली, फिर इसको इंप्लीमेंट करने के लिए 2016 में एक्ट भी आ गया, rights of person with disabilities act. इस 2016 के एक्ट को आप शॉर्टकट में बोल सकते हो R P W D act, R P W D. यहां पे देखो एक बात बताना जरूरी है, 2016 का ये जो एक्ट है ना, right of person with disabilities act, वैसे ये एक्ट साफ-साफ मना करता है कि डिसेबिलिटी के बेसिस पे कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकता, कोई भेदभाव नहीं हो सकता, और साथ ही साथ एम्प्लॉयमेंट, एजुकेशन और एक्सेसिबिलिटी में भी डिसेबल्स को इक्वल अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करना जरूरी है। मतलब आर्टिकल 15 और आर्टिकल 16 में जो मांग चल रही है ना डिसेबिलिटी वर्ड को ऐड किया जाए, वो चीज देखो 2016 के एक्ट में तो है सीधा सीधा। तो आपके मन में एक क्वेश्चन आना चाहिए कि जब देखो 2016 के एक्ट में है तो फिर संविधान में ऐड करवाने की क्या जरूरत है, फिर स्पेशली आर्टिकल 15 और आर्टिकल 16 में ऐड करवाने की क्या जरूरत है। ये क्वेश्चन आपके मन में आया होगा ना। कुछ लोग ये भी बोल सकते हैं कि भैया कुछ अगर चीज चेंज भी करनी है ना तो 2016 वाले एक्ट में अमेंडमेंट करके कर दो ना। अगर आप कुछ भला करना चाहते हो डिसेबल्स के लिए तो 2016 का जो ये एक्ट है इसमें आप अमेंडमेंट कर दो, संविधान में अमेंडमेंट क्यों चाहिए? तो इसके बाद राइटर बताते हैं कि अगर संविधान को अमेंड किया जाता है, संविधान के आर्टिकल 15 और आर्टिकल 16 में डिसेबिलिटी वर्ड को डाला जाता है, तो इसके मायने क्या है एज कंपेरिजन टू अगर 2016 के एक्ट को अमेंड किया जाए। देखो सबसे पहली चीज, हमारे फ्रीडम फाइटर्स ने ना बहुत स्ट्रगल किया। जब अंग्रेज हमारे देश में राज कर रहे थे तो उस समय राइट्स नहीं थे जनता के पास बिल्कुल भी। तो जैसे ही देश आजाद हुआ, हिस्टोरिकली जो भी डिस्क्रिमिनेशन हुआ ना उसे एड्रेस करने के लिए कुछ वर्गों को रिजर्वेशन दिया गया और सिटीजन्स को राइट्स दिए गए स्टेट के अगेंस्ट। तो देखो अगर डिसेबिलिटी वर्ड को ऐड किया जाता है ना आर्टिकल 15 और आर्टिकल 16 में, तो हिस्टोरिकली जो डिस्क्रिमिनेशन हुआ है ना डिसेबल्स के साथ में, उसको रिकॉग्नाइज करेगी ये चीज। पहली बात तो ये हुई। दूसरी, संविधान में अगर कोई चीज देखो मेंशन है तो उसकी वैल्यू ज्यादा है, उसकी नॉर्मेटिव वैल्यू ज्यादा है एज कंपेरिजन टू वो चीज किसी एक्ट में है, क्योंकि संविधान को अमेंड करना हो तो स्पेशल मेजोरिटी चाहिए और एक्ट वगैरह को तो देखो सिंपल मेजोरिटी के साथ भी चेंज किया जा सकता है। तीसरा, संविधान में कोई चीज साफ साफ मेंशन है ना, जैसे हम डिस्क्रिमिनेशन रोकेंगे, तो ना वो स्टेट की स्ट्रोंगर कमिटमेंट को शो करता है डिस्क्रिमिनेशन रोकने के लिए एज कंपेरिजन टू वो चीज किसी एक्ट में मेंशन है। चौथी चीज, अगर देखो कॉन्स्टिट्यूशन में सीधा सीधा मेंशन होगा कि डिसेबिलिटी के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकता, तो फिर ना डिसेबल्स जो हैं वो सीधा हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जा सकेंगे, क्योंकि वो बोलेंगे कि देखो फंडामेंटल राइट का वायलेशन हुआ है, हमारे डिसेबिलिटी के आधार पे हमारे साथ भेदभाव किया गया है, तो वो ज्यादा इंपावर्ड फील करेंगे क्योंकि वो सीधा हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जा सकेंगे अगर डिस्क्रिमिनेशन होता है तो।
क्योंकि आपको पता है ना फंडामेंटल राइट्स के वायलेशन पे तो सीधा कोई सिटीजन हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट जा सकता है, तो वो हक फिर डिसेबल्स को मिल जाएगा। और वैसे देखो डिसेबिलिटी ग्रुप्स के द्वारा ये जो डिमांड की जा रही है ना, इसका समर्थन देखो 2019 में UN committee on the rights of person with disabilities ने भी किया। ये जो कमेटी है ना, ये कमेटी देखती है क्या India UN convention on rights of person with disabilities को कंप्लाई कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो कमेटी ने जब ये देखा कि इंडिया इस यूएन कन्वेंशन से कंप्लाई कर रहा है या नहीं कर रहा, तो इस कमेटी ने सजेस्ट किया कि डिसेबिलिटी ग्रुप्स की जो ये मांग है, संविधान के आर्टिकल 15 में डिसेबिलिटी वर्ड को ऐड किया जाए, वो मांग बिल्कुल सही है। इसके बाद देखो सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट भी यहां पे रेलेवेंट है। 2018 में ना एक बहुत इंपॉर्टेंट जजमेंट आई थी Navtej Singh Johar versus Union of India case में। इस केस में ना सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया। उन्होंने कहा कि आर्टिकल 15 का जो प्रोटेक्शन है ना, जैसे आर्टिकल 15 में जो प्रोटेक्शन है ना, सेक्स के नाम पे, प्लेस ऑफ बर्थ के नाम पे, रिलीजन के नाम पे, रेस के नाम पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकता। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस 2018 वाले जजमेंट में बोला था कि आर्टिकल 15 का जो प्रोटेक्शन है ना, वो सेक्सुअल ओरिएंटेशन को भी कवर करेगा। यानी अगर किसी के साथ उनकी सेक्सुअल ओरिएंटेशन की वजह से डिस्क्रिमिनेशन हुआ है तो वो भी आर्टिकल 15 के अंडर रोंग होगा। समझ गए? अगर किसी का देखो लेस्बियन होने के कारण, गे होने के कारण डिस्क्रिमिनेशन हुआ है ना, तो वो भी आर्टिकल 15 में दिए गए फंडामेंटल राइट का वायलेशन होगा, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने बोला था 2018 के इस Navtej Singh Johar versus Union of India case में। ऐसा देखो इसलिए क्योंकि कोर्ट ने ना सेक्सुअल ओरिएंटेशन को आर्टिकल 15 में जो बाकी ग्राउंड्स दिए गए हैं ना, उनके एनालोगस माना। अब महेश पूछेगा कि सर ये एनालोगस का क्या मतलब होता है? देखो एनालोगस का मतलब है कि सेक्सुअल ओरिएंटेशन भी वैसे ही है जैसे आर्टिकल 15 के बाकी ग्राउंड्स हैं, जैसे कास्ट, रिलीजन, ईटीसी। तो सेक्सुअल ओरिएंटेशन के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन को भी उतना ही प्रोटेक्शन मिलना चाहिए जितना कि आर्टिकल 15 के अंदर दूसरे ग्राउंड्स दिए गए हैं, जैसे रेस के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन पर, रिलीजन के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन पर। तो राइटर ना यहां पे इंपॉर्टेंट बात बोलते हैं। अब ये जो नवतेज सिंह जौहर वाला केस है ना, इससे ना डिसेबल्स के लिए भी एक अपॉर्चुनिटी खुलती है, क्योंकि ना कोर्ट डिसेबिलिटी को भी एक एनालोगस ग्राउंड मान सकती है। जैसे देखो सेक्सुअल ओरिएंटेशन को एक एनालोगस ग्राउंड माना है ना, वैसे ही डिसेबिलिटी को भी एक एनालोगस ग्राउंड सुप्रीम कोर्ट के द्वारा माना जा सकता है। और अगर ऐसा होता है तो डिसेबिलिटी को भी आर्टिकल 15 के अंदर प्रोटेक्शन मिल जाएगा, जैसे बाकी ग्राउंड्स के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन को मिला हुआ है। बट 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 अब ध्यान से सुनिए, ये उतना इफेक्टिव नहीं होगा राइटर के अनुसार जितना कि देखो संविधान को अमेंड करके स्पेशल आर्टिकल 15 में एक डिसेबिलिटी वर्ड ऐड कर दिया जाए। क्यों? क्योंकि देखो कोर्ट का ये मान लेना कि डिसेबिलिटी एक एनालोगस ग्राउंड है, ये सिर्फ कोर्ट की इंटरप्रिटेशन है। कोर्ट की इंटरप्रिटेशन से आर्टिकल 15 में डिसेबिलिटी वर्ड एक्सप्लिसिटली ऐड नहीं हो जाएगा। फिर क्या होंगे, जब केस जाएंगे सुप्रीम कोर्ट पे, अलग बेंच होगी तो हो सकता है कि वो कुछ अलग ढंग से इंटरप्रेट कर दे चीजों को और केस बहुत ज्यादा पेंडिंग हो जाएंगे। समझ गए कि डिसेबिलिटी के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन फंडामेंटल राइट का वायलेशन है या नहीं है। बहुत सारे केसेस इस इशू से संबंधित कोर्ट में ना पेंडिंग हो जाएंगे। पॉइंट समझ गए ना आप कि सुप्रीम कोर्ट के इंटरप्रिटेशन से कुछ नहीं होता। संविधान को अमेंड करके अगर साफ साफ आर्टिकल 15 में डिसेबिलिटी वर्ड ऐड कर दिया जाएगा ना, तो लिटिगेशंस कम आएंगी इस इशू से संबंधित, सर्टेनिटी हो जाएगी। ऐसा नहीं कि दूसरी सुप्रीम कोर्ट की जज बेंच आई तो उसने कुछ अलग ढंग से इंटरप्रेट कर लिया आर्टिकल 15 को, क्लैरिटी आ जाएगी अगर आर्टिकल 15 में डिसेबिलिटी वर्ड ऐड होता है तो। और वैसे भी देखो लेजिस्लेचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना कानून बनाना, संविधान को अमेंड करना, जुडिशरी की थोड़ी ना रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जुडिशरी का काम है जुडिशियल रिव्यू, इंटरप्रिटेशन। कुल मिला के देखो अच्छी शुरुआत हुई है। लोकसभा इलेक्शन से पहले ना फरवरी 2024 में National Centre for Promotion of Employment for Disabled People और नेशनल डिसेबिलिटी नेटवर्क, इन्होंने ना एक इनिशिएटिव लॉन्च किया था। इन्होंने डिसेबल्स के लिए एक मैनिफेस्टो लॉन्च किया था और पॉलिटिकल पार्टीज को बोला था कि आप ये मैनिफेस्टो अपनाइए अपने अपने पॉलिटिकल मैनिफेस्टो में इलेक्शन से पहले और डिसेबल से संबंधित इश्यूज को आप प्रायोरिटी दीजिए। तो कुछ पॉलिटिकल पार्टीज ने अपनी मैनिफेस्टो में डिसेबल्स को प्रायोरिटी दी है और बोला है कि सत्ता में आए तो आर्टिकल 15 में जो डिसेबिलिटी वर्ड है वो ऐड करेंगे। तो ये एक अच्छी शुरुआत है। ये पूरा इशू हमने डिस्कस किया डिटेल से, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल, अगर देखो कानून में बदलाव किया जाता है ना तो मेडिसिन जो है वो और ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाएंगी। आप GS Paper 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो एक अच्छा हेल्थ सिस्टम वो होता है जहां पे ना क्वालिटी और अफोर्डेबल मेडिसिन की लगातार सप्लाई होती रहे, यानी दवाइयां ना सिर्फ क्वालिटी वाली हों बल्कि अफोर्डेबल भी हों। अगर हम बात करें हेल्थ कॉस्ट का जो टोटल खर्चा होता है ना, उसमें से 50% खर्चा तो सिर्फ और सिर्फ मेडिसिन का होता है। और मेडिसिन की जो ज़्यादा कॉस्ट होती है ना वो पेटेंटिंग की वजह से होती है। जैसे कोई कंपनी है एबीसी, उसने ना बहुत रिसर्च करके कोई ड्रग डेवलप किया, तो ना ड्रग नया डेवलप किया है तो 20 साल के लिए ना उस एबीसी कंपनी को पेटेंट मिल जाता है कि 20 सालों तक सिर्फ एबीसी कंपनी ही इस नए ड्रग को बेच सकती है और कोई नहीं बेच सकता। मोनोपोली हो जाती है 20 साल के लिए। इंसेंटिव क्रिएट करने के लिए ये पेटेंट दिया जाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा कंपनीज are and D करें और नई नई ड्रग्स को डेवलप करें।
और वैसे भी रिसर्च पर पैसा भी लगता है। बट देखो दूसरी तरफ जो जेनरिक ड्रग्स है ना, बहुत ज़्यादा सस्ती ड्रग्स बेचती हैं। महेश पूछेगा क्यों सर जेनरिक ड्रग्स सस्ता क्यों बेचती हैं? क्योंकि देखो जेनरिक ड्रग्स ने रिसर्च नहीं की ना, रिसर्च में उन्होंने पैसा नहीं इन्वेस्ट किया। और डिफरेंस जानते हो क्या जेनरिक ड्रग्स और ब्रांडेड ड्रग्स के बीच में? एपीआई तो सेम ही होते हैं, एक्टिव जो इंग्रेडिएंट्स है ना वो तो सेम ही होते हैं, मेन जो केमिकल है जिससे असर होता है शरीर पर वो तो सेम होते हैं जेनरिक ड्रग्स में भी और ब्रांडेड ड्रग्स में भी। लेकिन जेनरिक ड्रग्स में शेप अलग हो सकती है, कलर अलग हो सकता है, यानी नॉन एक्टिव जो इंग्रेडिएंट्स है ना वो अलग हो सकते हैं। जेनरिक ड्रग्स भी सिमिलर ही काम करती है जैसे ब्रांडेड ड्रग्स काम करती हैं, बट जेनरिक ड्रग्स तभी मैन्युफैक्चर हो सकती हैं जब पेटेंट पीरियड खत्म हो जाए, 20 साल पूरे हो जाएं, तभी तो जेनरिक ड्रग्स मैन्युफैक्चर की जा सकती है, उससे पहले नहीं। हालांकि कुछ और भी एक्सेप्शंस हैं जिसको अभी हम डिस्कस करेंगे। आप ना थोड़ी सी क्रोनोलॉजी समझिए। अर्ली 1970s में, यानी 1972-73 के आसपास ना पेटेंट एक्ट में ना एक अमेंडमेंट किया गया था। वो ये था, देखो प्रोडक्ट की पेटेंटिंग नहीं हो सकती, प्रोसेस की पेटेंटिंग आप कर सकते हो। फॉर एग्जांपल एबीसी कंपनी है, उसने काफी रिसर्च करके एक ड्रग डेवलप की, तो भारत के उस समय के पेटेंट एक्ट में यह प्रोविजन किया गया कि आपने जो प्रोसेस अपना के नया ड्रग बनाया है ना, उस प्रोसेस की पेटेंटिंग है, कोई दूसरी कंपनी उस प्रोसेस को अपना के प्रोडक्ट नहीं बना सकती जो आपने डेवलप किया है। लेकिन प्रोडक्ट की पेटेंटिंग, पेटेंटिंग नहीं है। मान लीजिए किसी दूसरी कंपनी ने किसी दूसरी प्रोसेस की सहायता से प्रोडक्ट बना लिया तो फिर उसको हम नहीं रोक सकते, सीधी सी बात है। तो ये प्रोविजन किया गया था अर्ली 1970s में। इसका फायदा देखो ये हुआ इस प्रोविजन का, हमारे देश में ना जेनरिक ड्रग्स की जो इंडस्ट्री थी ना खूब फली फूली। इंडिया जेनरिक ड्रग्स को एक्सपोर्ट करने के मामले में नेट एक्सपोर्टर बन गया। इंडिया के द्वारा भेजी गई ड्रग्स ने न जाने लाखों करोड़ों लोगों की जानें बचाई। अफ्रीका जैसे कॉन्टिनेंट में जहां पे गरीबी काफी ज्यादा है, जनता काफी गरीब है, नहीं अफोर्ड कर पाती वो महंगी ड्रग्स, तो इंडिया का काफी नाम हुआ कि इंडिया दवाइयों का हब है पूरे वर्ल्ड में। लेकिन देखो फिर क्या हुआ, उन्नीस सौ पचानवे में ना एक ट्रिप्स का एग्रीमेंट आ गया। डब्ल्यूटीओ उस समय बना था, तो उस समय ट्रिप्स का एग्रीमेंट आया और उसमें यह बोला गया कि प्रोडक्ट की पेटेंटिंग जरूरी है।
इस ट्रिप्स के एग्रीमेंट के आधार पे इंडिया ने 2005 में अपनी पेटेंट एक्ट को अमेंड किया और इंडिया ने भी इस एग्रीमेंट की बातों को मान लिया कि हाँ भाई प्रोडक्ट की भी पेटेंटिंग होगी प्रोसेस की पेटेंटिंग के अलावा। लेकिन देखो जब ये चेंजेस हो रहे थे ना, तब एक बात ये नोटिस की गई कि यूएस और यूरोप में जो ड्रग्स को पेटेंट मिल रहा है ना, उनमें से 76% ड्रग्स सिर्फ नए फॉर्म में हैं, मतलब कुछ बदलाव नहीं किया है। पहले उन ड्रग्स को पेटेंट मिला 20 सालों के लिए, बाद में ना उन्होंने बस थोड़ा बहुत इधर उधर का चेंज दिखा दिया नाम नाम के नाम नाम के लिए और फिर से पेटेंट हासिल कर लिया। 76% ड्रग्स तो ऐसे थे। फिर इंडिया ने ना इस चीज को रोकने के लिए कदम उठाए 2005 के पेटेंट एक्ट में। और ये जो फेनोमेनन है ना कि 76% तो देखो पुराने ड्रग्स को ही फिर से नया पेटेंट मिल रहा है, इनको बोलते हैं मीटू ड्रग्स। आप पूछोगे सर ये मीटू ड्रग्स क्या होते हैं? देखो सिंपल वर्ड्स में बोलेंगे जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग ड्रग्स है ना, उनमें से बस मामूली सा चेंज किया, एफिशिएंसी नहीं इंक्रीज हुई उन ड्रग्स की। ऐसा नहीं कि नए जो ड्रग्स हैं वो बेहतर ढंग से इलाज कर रहे हैं, थोड़ा बहुत केमिकल इधर से उधर चेंज कर दिया बस दिखाने के लिए कि हाँ हमने चेंज किया है, और फिर से पेटेंट हासिल कर लिया। तो इन ड्रग्स को बोलते हैं मीटू ड्रग्स, समझ गए? और इस प्रोसेस को बोलते हैं एवरग्रीनिंग ऑफ पेटेंट्स, मतलब बार बार पेटेंट हासिल करने की कोशिश करना, क्योंकि पेटेंट मिल जाता है तो फायदा होता है ना, मोनोपोली स्टैब्लिश हो जाती है। तो पेटेंट पीरियड खत्म होने के बाद भी ड्रग कंपनीज ने कोशिश करती है फिर से पेटेंट हासिल कर लिया जाए। तो ये इस प्रोसेस को बोलते हैं एवरग्रीनिंग ऑफ पेटेंट्स। तो 2005 के पेटेंट एक्ट में ना ये अमेंड करके सेक्शन ऐड किया गया, सेक्शन 3D। सेक्शन 3D में बोला गया अगर देखो पुराने ड्रग में उतना बदलाव उतना बदलाव नहीं किया गया है कि उससे ना एफिशिएंसी बढ़ जाए ड्रग की, कि इलाज और ज्यादा बेहतर हो जाए, समझ गए? थेराप्यूटिक एफिकेसी मतलब कि इलाज करने की क्षमता नहीं बढ़ी है पुराने ड्रग में थोड़ा बहुत केमिकल चेंज करने से, तो फिर उस पेटेंट को कंटिन्यू नहीं किया जाएगा। अगर हाँ पुराने ड्रग में इस प्रकार से बदलाव किया गया है, नए केमिकल्स ऐड किए गए हैं कि वो ड्रग और ज्यादा इफेक्टिव हो गई, वो और बढ़िया ढंग से इलाज कर रही है, तो बेशक उसे पेटेंट दिया जा सकता है। इस चीज को देखो मद्रास हाईकोर्ट के द्वारा अपहेल्ड किया गया फेमस आइकॉनिक नोवर्टिस केस में। एक और इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट किया गया था 2005 के पेटेंट एक्ट में कि आवश्यकता पड़ने पर, मतलब जैसे देखो पब्लिक इमरजेंसी आ गई या फिर बहुत ड्रग्स महंगी मिल रही हैं और जनता के लिए बिल्कुल भी अफोर्डेबल नहीं है, तो ऐसी सिचुएशन में भी सरकार ना ऑर्डर दे सकती है जेनरिक ड्रग मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनीज को कि भैया तुम भी बनाओ।
इस चीज को बोलते हैं कंपलसरी, कंपलसरी लाइसेंसिंग। समझ गए? जब सरकार पब्लिक इमरजेंसी के दौरान या फिर ड्रग जब जो बहुत ज़्यादा महंगी हो तब जेनरिक कंपनीज को बोल सकती है कि आप बनाओ, हम आपको लाइसेंस देते हैं। तो इस चीज़ को बोलते हैं कंपलसरी लाइसेंसिंग। इंडिया के पेटेंट लॉ में एक और इंपॉर्टेंट फ्लेक्सिबिलिटी ये है, मान लीजिए एबीसी कंपनी ने पेटेंट के लिए अप्लाई किया है ना, तो कोई भी पर्सन, आप भी, सिविल सोसाइटी के ग्रुप्स, कोई भी ना, इवन प्री ग्रांट स्टेज पे भी अपोज कर सकता है कि इस एबीसी कंपनी को आप पेटेंट मत दो। प्री ग्रांट स्टेज पे भी अपोज किया जा सकता है थर्ड पार्टीज के द्वारा, इवन पोस्ट ग्रांट स्टेज पर भी। तो होता यह था, पेटेंट मिलने से पहले ही अपोज करने पर सिविल सोसाइटीज अपोज करते कि इनको पेटेंट नहीं मिलना चाहिए, तो 35-40% एप्लीकेशंस तो देखो उसी समय रिजेक्ट हो जाती। कुछ पेटेंट के लिए अप्लाई करने वाली कंपनीज अपनी एप्लीकेशंस को वापस ले लेती, कुछ पेटेंट कंट्रोलर ऑफिस वाले रिजेक्ट कर देते। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज थी कि प्री ग्रांट स्टेज पे सिविल सोसाइटी के जो लोग हैं वो अपोज कर सकते हैं कि इस कंपनी को पेटेंट नहीं मिलना चाहिए। बट अब रूल्स चेंज कर दिए गए हैं, ये सबसे बड़ी दिक्कत है। पूरे आर्टिकल का अभी तक जो हमने डिस्कस किया ना वो एक बैकग्राउंड था, अभी तक क्या-क्या था इंडिया के पेटेंट एक्ट में पूरी स्टोरी समझी हमने। बट अब ना सरकार ने ना कुछ पेटेंट रूल्स चेंज किए हैं। क्या चेंज हुए हैं रूल्स में, क्या बदलाव आया है और क्या इससे इंपैक्ट पड़ेगा, अब वो इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला बदलाव तो देखो ये हुआ है, प्री ग्रांट अपोजिशन को ना डिफिकल्ट बना दिया गया है। पहले तो पेटेंट मिलने से पहले सिविल सोसाइटी के जो लोग अपोज करते थे ना कि इस कंपनी को पेटेंट नहीं मिलना चाहिए, उस प्री ग्रांट अपोजिशन को डिफिकल्ट बना दिया गया है। जैसे देखो, मान लीजिए कोई पर्सन है, पर्सन का नाम है रमेश। रमेश ने ना विरोध किया कि एबीसी कंपनी को पेटेंट नहीं मिलना चाहिए, तो जो पेटेंट कंट्रोलर ऑफिस है ना वो रमेश को सुने बिना ही रमेश के विरोध को रिजेक्ट कर सकता है। कायदे से तो होना ये चाहिए ना, रमेश ने विरोध किया है तो पेटेंट कंट्रोलर ऑफिस रमेश को बुलाए कि भैया आप बताओ क्यों विरोध कर रहे हो, क्यों पेटेंट नहीं मिलना चाहिए इस कंपनी को। पहले ये रूल होता था, लेकिन अब क्या है, पेटेंट कंट्रोलर ऑफिस बिना रमेश को सुने पेटेंट दे सकता है उस कंपनी को, सुनना जरूरी नहीं है जिसने विरोध किया है। तो ये पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, जिसने अपोज किया है ना कि पेटेंट नहीं मिलना चाहिए, उस पर फीस लगेगी। अब फीस लगेगी तो देखो कम लोग फिर अपोज करेंगे, एक डेटरेंट का काम करेगा उन पर फीस लगाना। ये देखो, opponent to the patent now has to pay fees which was not the case earlier. Financial burden होगा।
अपोज करने वाले लोगों के लिए। और ये फाइनेंशियल बर्डन बाद में देखो पेशेंट्स पे आएगा जिनके लिए दवाइयां महंगी होंगी। फिर देखो एक और बदलाव किया गया है। होता यह है पुराने रूल्स के अनुसार मान लीजिए एबीसी कंपनी ने पेटेंट के लिए अप्लाई किया था ना, अब उसको पेटेंट मिल गया है, तो वो कंपनी ना हर एक साल डेटा फाइल करती है कि उन्होंने कितने ड्रग्स को प्रोड्यूस किया है। और अगर ये निकल के आता है कि एबीसी कंपनी ने कम ड्रग्स को प्रोड्यूस किया है, तो फिर जो हमने प्रोविजन डिस्कस किया था ना कंपलसरी लाइसेंसिंग वाला, कि फिर सरकार बोल सकती है जेनरिक कंपनी को कि आप मैन्युफैक्चर कीजिए, ये तो इनफ ड्रग्स नहीं प्रोड्यूस कर रहे हैं। लेकिन अब नए रूल्स के अनुसार ना जिस कंपनी के पास पेटेंट है उसको हर साल प्रोडक्शन का डेटा नहीं फाइल करना पड़ेगा, तीन साल बाद एक बार करना पड़ेगा। तो इसका देखो नुकसान होगा। हर साल वो डेटा प्रेजेंट करते थे कितना हमने ड्रग्स प्रोड्यूस किया है, तो कम से कम पॉसिबिलिटी रहती थी कंपलसरी लाइसेंसिंग की। अब वो पॉसिबिलिटी ना तीन साल बाद आएगी, ना कि एक साल बाद। लास्ट में कंक्लूजन में राइटर बोलते हैं, देखो मल्टीनेशनल फार्मा कंपनीज के प्रेशर की वजह से ना, इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल देखो, कर्नाटक हाईकोर्ट ने ना कर्नाटक की सरकार ने जो हुक्का पे बैन लगाया था उसको अपहेल्ड किया है। इसमें ना बहुत सारे संविधान के आर्टिकल्स डीपीएसपी फंडामेंटल राइट से इन्वॉल्व हैं, तो मतलब पॉलिटी के हिसाब से काफी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। मैं आपको डिटेल से और बिल्कुल आसान शब्दों में बताता हूं। सबसे पहले बात करते हैं हुआ क्या है। सात फरवरी को ना कर्नाटक की सरकार ने एक नोटिफिकेशन इश्यू किया। इस नोटिफिकेशन में उन्होंने स्टेट में हुक्का बार्स पर बैन लगा दिया। तो इसके खिलाफ कुछ रेस्टोरेंट ओनर्स ने हाईकोर्ट में पिटीशन फाइल कर दी कि सात फरवरी वाला स्टेट गवर्नमेंट का जो नोटिफिकेशन है ये गलत है, क्योंकि ये हमारे आर्टिकल नाइनटीन वन जी का उल्लंघन है। कौन से आर्टिकल का उल्लंघन है? आर्टिकल नाइनटीन वन जी। बताओ कौन सा है ये आर्टिकल? ये आर्टिकल नाइनटीन वन जी जो है वो है फ्रीडम है, फंडामेंटल राइट है कि कोई भी किसी भी प्रोफेशन को स्टार्ट कर सकता है, कोई ट्रेड ऑफ बिजनेस स्टार्ट कर सकता है। हालांकि कुछ रिस्ट्रिक्शंस भी हैं, जैसे ऐसा नहीं कोई हर कोई डॉक्टर बन जाएगा, वकील बन जाएगा, उसके लिए डिग्री लेनी जरूरी है, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस हैं। तो हुक्का ओनर्स ने कहा कि ये तो देखो हमें तो बिजनेस नहीं किया जा, करने दिया जा रहा है, ये हमारे फंडामेंटल राइट का वायलेशन है। तो मामला गया हाईकोर्ट में, पिटीशन फाइल कर दी रेस्टोरेंट ओनर्स ने। बाईस अप्रैल को ना हाईकोर्ट की एक सिंगल बेंच ने गवर्नमेंट के द्वारा जो बैन लगाया था ना हुक्का बार्स पे, उसे अपहोल्ड किया। हाईकोर्ट ने यह बोला ये जो बैन है ना ये पब्लिक इंटरेस्ट में है, और वैसे भी जो कोटपा एक्ट है ना दो हज़ार तीन का, दो हज़ार तीन का जो कोटपा एक्ट है ना, ये देखो Cigarette and other tobacco products prohibition of advertisement and regulation of trade and commerce production supply and distribution act 2003, इसे बोलते हैं कोटपा एक्ट। तो हाई कोर्ट के सिंगल जज की सिंगल बेंच के जज ने बोला हुक्का बार्स ये कोटपा एक्ट के अंतर्गत एक इलीगल सर्विस है। तो ये पूरा बैकग्राउंड हमने समझ लिया। अब थोड़ा संविधान से संबंधित प्रोविजंस है ना, उसमें डीप डाउन करते हैं। देखो आर्टिकल 47 क्या है संविधान का? डीपीएसपी है। संविधान के पार्ट 4 में आर्टिकल 47 एक डीपीएसपी है। ये कहता है स्टेट को ना ये प्रयास करना चाहिए कि इंटॉक्सिकेटिंग जो ड्रिंक्स है ना, नशे वाली जो ड्रिंक्स है ना, उससे हेल्थ पर, सिटीजन्स के हेल्थ पर प्रतिकूल असर पड़ता है, तो उसको प्रोहिबिट करने का प्रयास स्टेट को करना चाहिए। तो ना इस मामले में कोर्ट ने यह बोला कि आर्टिकल 47 डीपीएसपी वाला जो स्टेट को बोलता है कि आप प्रयास करो कि सिटीजन्स को ना नशे वाले ड्रिंक्स पीने से हार्मफुल इफेक्ट ना हो, ये जो आर्टिकल 47 है ना वो संविधान के आर्टिकल 21 से लिंक्ड है। ये बात सबसे इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल 47 डीपीएसपी और आर्टिकल 21 क्या है? ये है right to life with dignity. तो कोर्ट ने ये बोला कि आर्टिकल 47 और article 21 right to life with dignity आपस में ना दोनों लिंक्ड हैं, इंट्रेंसिकली लिंक्ड हैं। अभी तक आपको समझ में नहीं आया होगा, आपके मन में आया होगा दोनों आपस में लिंक्ड कैसे हैं भैया ये तो बताओ। वो मैं आपको बताता हूं, वो आर्टिकल नहीं बताएगा। आप एग्जाम्पल लीजिए, मान लो एक फैक्ट्री है जो देखो बहुत पोल्यूशन फैलाती है और इस पोल्यूशन की वजह से ना आसपास के लोगों की हेल्थ खराब हो रही है। अब अगर स्टेट इस पोल्यूशन को रोकने के लिए कुछ नहीं करती है तो वो अपने आर्टिकल 47 की ड्यूटी को पूरा नहीं कर रही है। क्यों? क्योंकि देखो आर्टिकल 47 में ना ये बात भी तो बोली गई है ना कि स्टेट की ड्यूटी है न्यूट्रिशन लेवल रेज करना, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंप्रूव करना, पब्लिक हेल्थ को इंप्रूव करना, लेकिन फैक्ट्री तो पॉल्यूशन फैला रही है और स्टेट पॉल्यूशन को रोक नहीं रहा है, तो ये आर्टिकल 47 के अंतर्गत स्टेट की ड्यूटी का वायलेशन है। लेकिन इसके साथ साथ अब देखो आर्टिकल 21 हमने क्या डिस्कस किया था, right to life with dignity. अब उस फैक्ट्री के आसपास जो लोग रहते हैं वो पोल्यूशन की वजह से अपनी लाइफ जो है वो डिग्निटी के साथ नहीं जी रहे हैं, तो ये फंडामेंटल राइट का भी तो वायलेशन हुआ ना, आर्टिकल 21 का भी तो वायलेशन हुआ ना। तो दोनों चीजों का वायलेशन हुआ, स्टेट की जो ड्यूटी थी आर्टिकल 47 के अंतर्गत और सिटीजन्स का जो फंडामेंटल राइट था आर्टिकल 21 के अंतर्गत, वो डिग्निटी के साथ अपनी लाइफ नहीं जी पा रहे हैं पोल्यूशन की वजह से। तो इसलिए कोर्ट ने कहा कि आर्टिकल 47 और आर्टिकल 21 एक साथ चलते हैं। अगर आप आर्टिकल 21 को इंश्योर करना चाहते हो तो आपको आर्टिकल 47 पर भी एक्ट करना होगा। समझ गए? इसके अलावा कोर्ट ने यह भी कहा आर्टिकल 47 को देखो डायरेक्टली कोर्ट में इन्फोर्स नहीं किया जा सकता। क्यों? क्योंकि डीपीएसपी जो है वो इन्फोर्सेबल नहीं है।
समझे? लेकिन देखो अब कई बार बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आर्टिकल 47 तो देखो इन्फोर्सेबल नहीं है, लेकिन फैक्ट्री पोल्यूशन फैला रही है। अब फंडामेंटल राइट्स का तो वायलेशन हो रहा है ना, वो तो कोर्ट में इन्फोर्सेबल है ना, समझे? मतलब फैक्ट्री पोल्यूशन फैला रही है, फैक्ट्री ओनर कोर्ट में जाके बोल दे कि भैया बेशक आर्टिकल 47 का वायलेशन है लेकिन डीपीएसपी इन्फोर्सेबल नहीं है, तो सरकार बोल सकती है कि आर्टिकल 47 के साथ साथ ये फंडामेंटल राइट का भी वायलेशन है आर्टिकल 21 के अंतर्गत, तो ये तो इन्फोर्सेबल है ना। अब समझे बात? मतलब कोर्ट ने ना आर्टिकल 47 को आर्टिकल 21 से लिंक करके इसका जो इंपॉर्टेंस है वो और ज्यादा बढ़ा दिया है। अब आइए आर्टिकल 19(1)(g की बात करते हैं। जो पिटिशनर ने बोला ना, जो हुक्का बार्स के ओनर थे कि देखो ये तो हमें बिजनेस करने से रोक रहा है, ये फंडामेंटल राइट का वायलेशन है, तो कोर्ट ने बोला कि भैया ये फंडामेंटल राइट आपका एब्सोल्यूट नहीं है, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस हैं, और जो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस हमने लगाई है ना कि इससे दूसरों की हेल्थ पर नुकसान पड़ रहा है, वो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन बिल्कुल जायज है। तो हुक्का बार्स पे बैन लगाना ये आपके फंडामेंटल राइट का वायलेशन नहीं है, ये आर्टिकल 19(1)(g के रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस में आता है। तो ये संविधान वाले पॉइंट्स देखो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट थे। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। लास्ट में देखो क्वेश्चंस देख लेते हैं। दो क्वेश्चंस देखो आपको अटेम्प्ट करने हैं। एक तो कर्नाटक हाई कोर्ट ने जो हुक्का बार्स पर बैन लगाया है उससे संबंधित डीपीएसपी कैसे फंडामेंटल राइट्स को शेप करते हैं ये आपको बताना है। फिर दूसरा जो आर्टिकल है, दूसरा जो क्वेश्चन है वो 2016 का जो ये एक्ट है ना आरपीडब्ल्यूडी, इसमें लिमिटेशंस को एग्जामिन करने से संबंधित है। दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको 250 वर्ड्स में देना है। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। कल मिलते हैं फिर से एक इंटरेस्टिंग डिस्कशन के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Thank you, thank you very much for discussion.